हाय गाइस, आज मैं आप लोगों को अपने छोटे से कविता के माध्यम से मैं बताना चाहती हूँ कि हर व्यक्ति की जज्बात क्या होते हैं और वो अपनी लाइफ में क्या क्या चाहता है, वो कैसे ऊपर उठना चाहता है, वो कैसे खड़ा होना चाहता है। हर व्यक्ति की अपने एक जज्बात होते हैं और उन जज्बातों का एक माध्यम होता है। मैं उन माध्यम को मैं अपनी छोटी सी कविता के माध्यम से मैं व्यक्त करना चाहती हूँ कि वही जज्बात मेरे अंदर भी हैं, लेकिन मैं इन सारे जज्बात को बताते बताते मैं ये बताना चाहूँगी कि मैंने सब कुछ बता दिया, लेकिन उन सारी चीज़ों के बीच मेरी कविता का नाम है मैं चुप ही रहना चाहती हूँ। तो प्लीज़ दोस्तों, आइए मैं आप लोगों के साथ अपनी उस छोटी सी कविता को शेयर करते हैं और अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं। तो प्लीज़ सुनिएगा। यादों से दूर, ख्वाबों से दूर मैं अभी जीना चाहती हूँ। यादों से दूर, ख्वाबों से दूर मैं अभी जीना चाहती हूँ। मैं अभी जीना चाहती हूँ। मैं खुद को पाना चाहती हूँ। महलों में नहीं, सड़कों में नहीं, महलों में नहीं, सड़कों पर नहीं, मैं दिल में रहना चाहती हूँ। मैं दिल में रहना चाहती हूँ। हज़ारों को नहीं, लाखों को नहीं, हज़ारों को नहीं, लाखों को नहीं, मैं सबको पाना चाहती हूँ। मैं सबको पाना चाहती हूँ। नदियाँ को नहीं, समंदर को नहीं, मैं प्यार का पानी चाहती हूँ। हाँ दोस्तों, नदियाँ को नहीं, नदियाँ का नहीं, समुंदर का नहीं, मैं प्यार का पानी चाहती हूँ। क्या खुशी क्या गम, क्या खुशी क्या गम, क्या जीत क्या हार। हाँ दोस्तों, मैं हंसते रहना चाहती हूँ। मैं हंसते रहना चाहती हूँ। क्या खुशी क्या गम, क्या जीत क्या हार, मैं हंसते रहना चाहती हूँ। धर्म को नहीं, मंदिर मस्जिद को नहीं, धर्म को नहीं, मंदिर मस्जिद को नहीं, धर्म को नहीं, मंदिर मस्जिद को नहीं, मैं दिल में दिल को देखना चाहती हूँ। हाँ दोस्तों, मैं दिल में दिल को देखना चाहती हूँ। सूरज को नहीं, चंदा का नहीं, सूरज का नहीं, चंदा का नहीं, मैं स्वयं की रोशनी चाहती हूँ। सूरज का नहीं, चंदा का नहीं, मैं स्वयं की रोशनी चाहती हूँ। कुछ और कहूँ मुमकिन ही नहीं, कुछ और कहूँ मुमकिन ही नहीं दोस्तों, मैं चुप ही रहना चाहती हूँ, मैं चुप ही रहना चाहती हूँ। सो थैंक यू गाइस. अगर ये मेरी छोटी सी भावना और जज्बात मेरी कविता के माध्यम से अगर पसंद आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ दोस्तों, बहुत उम्मीद जुड़ी होती है आप लोगों से, प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So thank you guys.